गुरुबारकुर राजस्तार में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गुविन सी डोटलस्रा के खर पेपल लिख मामले में एडी ने छापा मारा रोटस्रा के अलावा कॉंग्रेस वधाय कोंपरकाश हुडला और गहलोत के बेटे पर भी एडी की जाच टीम आज पहुची है एडी ने पुछटाच के लिए राजस्तान के सीम अशोग गहलोत के बेटे वेभbn गहलोत को भी तलब किया है वेभव गेलोत को EDK समन पर राजिस्तान के मुख्यमंद्री अशोग गेलोत ने कहा वेभव गेलोत का जहां तक मुख्य अंदाजा है यह टेकसी की एक कंपनी है उसका मावला है अब इस कंपनी में किसने किस को शेयर बेचे है उसका चवाब कंपनी दे रही है सुनिये उन्ह इक हाली टेकसी की जो है कंपनी है उत्पे रतन सर्मा पहले पार्टनर था 25 लाक रुपे का 25 लाक रुपे का हिस्जारी मेरी कार्वेबर गरोगी थी और वो अलग पार्टनर अलग हो गए अब इस तरही मामना आए अब उस होटल के अंदर वो कंपनी है उसमें शेयर किते किसको बेचे किते शीए वो कमनी दुवाब दे रही है कि टाइगेट तो मुझी कर रहे हैं कि टाइगेट मुझी तो कर रहे है क्योंकि मोझी जी हो जो पिलानि आगार आप लेंदर उसमान के अंदर ऊद्दर झीता भैंकरिन को है महाराष्ट्रा मधिपधे नियुदी नि कि अधान पॉर्फज़ निम्हां पर यहां डाल करी नहीं उनकी इतले चानपुर के रातानाच उनका सब्रोड़ आगे अधानाश को मुकालना हैं कामियां वह पिताएंगे इनको कामियां ऑपेट देखाएंगे जनता माने साथ में हैं एटी का दुर्पियों करो और सीपे के करो कुल पढ़ने पढ़ने और आज इसों ने जो किया है प्रदेश कॉंगेश कमणी अध्यश्ट के उपर हमला किया है जनता इसको पक्षेगी नहीं है मैं केर वुदाइब लगोने के पैरिश्ठ में हमले हुए माँ पर और वां किशके उपर हुए में प्रदेश कोंगरिश दोता साया पर है तो जो में तीटीश श्युक्मार माँ पर है निकेश शीवकुमार को हमले हुए और बीजीविश साफ हो जाए पीशिविधी इडी नाशू ग्यालोत के बेटे वेभव ग्यालोत को विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम चार्च के सलसिले में समन्चारी किया है। हाला कि इस मामले में इडी की और से अभी अधिकारिक तोर पर साज़ा नहीं किया गया। लेकिन इडी से जुड़े अधिकारियों का क्यारा है कि ये चार्च मुंबई सित फार्म टाइटन होटल्स एंड रिजॉर्ट्स प्राइवेट लिमिटेट से चुड़ी हुई है। बता दे कि केंद्री एजेंसी इडी ने इस मामले में अगस्त और सितंबर वेज जयबपूर, उधैपूर, मुंबई और दिल्ली में कई स्थानों पर चापेवारी की हैं। और विलाल अभी के लिए इतना ही। नमस्कार मैं हूँ आपके साथ परीदी रगवनशी, खाबरों के लिए बने रहें रदू भाशी के साथ।